शर्दे, संतजन, धर्म प्रेमि सज्जनों, तथादेविव सत्संपंडाल की प्रतुम मर्यादा बनाई रखना हम सत्संगी भाई बेहनों का पुनीत करतब बे तो यह सत्संपंडाल, नाच रंग का मंच नहीं, और सत्संग की बातें हमारे बाहिया भ्यंतर को छोने वाले, बदलने वाले और सजाने समारने वाले होती है, इस सत्संग की बड़ी महत्ता है, गौसामित उसी ने कहा, कि सत्संग गत दुरलब संसारा, निमिश दंब भर एक हुँबारा, एक शण सत्संग का हो जाए, और सत्संग की एक बात आपके दिल को इसपर्स कर जाए, तो वहीं से आपके जीवन का नक्सा बदल सकता है, इतना महत्तपुर्ण माहो लहें, स्रिष्ट पुर्सों का हम नमन करते हैं, आशिरबाद मिलते हैं, आयुश्मान भव, पुत्रबती भव, बिदुसी भव, धनवान भव, आशिरबाद मिलेगें, और अभिबादन करने वाले लोगों की चार चीज़ें बढ़ जाती हैं, ऐसा धर्मशास्त्र का है, अभिबादन शिलस्य नित्वरद्धोप सेविनह, जो अभिबादन शीले हैं, नमन करने का सुभाव जिसका है, स्रिष्ट पुर्सों का नमन करें, माता, पिता, गुरु, विद्वान, बुजरगों के बंदन के साथ साथ सेवन भी करें, उसकी सेवा भी, जो अभिबादन शीले हैं, अनित्वरद्धों के सेवा करने वाला, ब्रद्ध में चार-पांच जने आते हैं, माता, पिता, गुरु, विद्वान, बुजरगों, इस सब सरद्धे माने गए हैं शास्त्रों में, उसकी चार चीजें बढ़ जाती हैं, आयू, विद्वान, यसं, बल, उसकी चार चीजें बढ़ जाती हैं, आयू, विद्वान, जस, और बल, तो नमन तो करना चाहिए, इस समय का ज्ञान तो रखना चाहिए, कौन समय कौन काम करें अनमान जी का नाम तो आप लोगों न सुना ही होगा, जो नहीं सुना हो लाओ, साथ जीवी ताजम नहीं होगा जानकी का हरन हो गया था, असुत्र से पता चला, कि जानकी रावन के द्वारा हरी गई है, और वो अल्ला कामा है उन लंका कहा है, इसका पता अभी तक नहीं इतिहास में भुगोल में जिस लंका का आप नाम सुनते हैं, और रावन वाला लंका नहीं है, और रावन को होने की कोई पहचान नहीं है जो लंका भी दक्षिन भारत के आप नो देख रहे हैं, वो रावन वाला लंका नहीं है उस लंका का पता ही नहीं एक लंका कहा है अजो अध्या राम की है, तो बहुत सारी सबूतें हैं राम को होने के, बहुत से सबूतें राम जन्य भूमी है, सीतारसोई घर है, राम लक्षन भसतोगां को खेलने की क्रिरा भूमी है परिवार का कलह इतना बढ़ गया कि परिवार के कलह से दुखी हो करके राम जी सरजुग में डूब करके मर गया राम जी जल समाधी लिये थी सरजुग में वो गुपतार गहाट है इतने चिन है राम को होने के अजुद्याना यह रावन को होने का कोई चिन नहीं है लंका में जो भंडार नायक बला लंका है अब जो लंका हो पता चला की जानकी रावन के द्वारा हरी गई है और वो लंका में अब इसका पता करने के लिए आदमी की तलाश होने लगी सब लोग तो बोल रहे हैं कोई सोच रहे हैं हन्मान जी चुप चाप तो जामबंद नहीं कहा कि काच चुप साधी रहो बलवाना राम काज लगी तब अब तारा तुम्हारा ही अब तरन हुआ है राम के काम के लिए फिर चुप के से बेठे हुए हो सुनता ही भयव परवता कारा गप सप्रमान में बहुत है मसक समान रूप कभी धरी है आदी मच्छर हो जाएगा जी ऐसा उपन्यास दुनिया मुसुने है करें लिए समय परा तो हन्मान जी मच्छर होगा समय परा तो इतना बड़ा शरीर बनाया है इतना लंबा चौरा चार स्वकोस का शरीर बनाया जितनी दूरी लंका और अजोध्या की नहीं है इसको भी छोड़ दीजिए हन्मान जी चले गया जाए मंदिर मंदिर प्रतिकर सोधा मंदिर में जहां करके हन्मान जी ने देखा जानकी का कहीं पता नहीं चला फिर ढूड़ते ढूड़ते उन्हों देखा कि असोख बाटिका में पेड़ के नीचे जानकी जी बैठी हुए बड़ी सरधा उमर गई जिसे हमारी बहनों को सरधा उमरती है इस सरधा का संबरन नहीं कर पाती है अगर करुणा का समय आवेत उनको रोने में देर नहीं रोना तो इनके समुद्रे बसता है इसके आँख में जो रोने का कारण आवेत इस सोच नहीं सकती है संबरन नहीं कर सकती है रो देखी चुकि माताओं का जीवन करुणा का जीवन होता है करुणा की मुर्थी बैठे रोना तो एक सेकेंड का काम है और भाबुकता भी उतनी ही है मन होता एक चल कर क्यों ही प्रणाम कर ले इसी तरह की सरद्धा उमर गई हन्मान जी के पास मन हुआ कि जानकी का जाकर के हम भी चरनस पर्स कर ले नमन कर ले इस समय अनकुल नहीं था तो समय अनकुल नहीं था प्रणाम करने के लिए तो हन्मान जी ने क्या किया मन ही मन ही किन्ध प्रणाम नीति के अनुसार समय अनकुल नहीं रहने पर हनमत लाल जी ने मन ही मन मा जानती का नमन किया किसी पेड की डगाल पर छिप करके बैठ गया प्रगट होने का समय नहीं था चुकि बहुत सारी बातों की जानकारी लेनी थी उनको रावन बहुत बड़ा जोद्धा है जहां तहां उसके बीर लोग सब बैठे हुए है सब की निगरानी करनी है देखनी है सारी चीज़ों कहां कौन जोद्धा बैठा हुआ है नीचे उत्रें अब ये कहीं मुकाबला हो जाए इस सारी परिस्थतियों का अध्यन करके हनमान जी ने सोचा कि अभी निकट जाकर प्रणाम करने का सबय नहीं है तो मन ही मन ही किन प्रणाम है मन ही मन प्रणाम करके किसी पेर की डगाल पर छिप करके बैठे है उसी तरह से अभी मंच पर आकर के प्रणाम करने का सबय नहीं है अब बारी बारी से दस-विस मात आएं आकर के प्रणाम करें, सहाबंदी करें, तो गारी छुट जाई जो वह प्रणाम करते रहें, हम आसरबाद देते रहें और आप लोग टक-टकी लगा कर देखते रहें, सुनने के लिए कुछ हो मिलेगा नहीं इसलिए बीच में प्रणाम करके सत्संग प्रवचन के क्रम में बाधा नहीं डाले देखिए सत्संग के बाद आर्ती होती है कुछ साखियां गाई जाती है अज सभी भाई पहनों को बंदगी करने का अवसर मिलता है उस समय बंदगी करें फूल पती जो कुछ चरहना पर हमाँ चरहना है इस सारी नियमों का पालन करके सत्संग पंडाल की मर्यादा बनाई जानी चाहिए अब थोरा निवेदन है और निवेदन के लिए कुछ प्रसंग को सामने रखना चाहता हूँ चुकि मैंने कहा कि सत्संग की एक घड़ी आधी घड़ी आधी में पुनी आध अत्तुलसी संगती साधु की हरे कोटी अपराद निमिस दंड भरी ये कहुँबाना एक छण आप सत्संग कर ले एक शब्द को आप धारन कर ले जीवन निहाल हो जाए एक शब्द बहुत एक बार प्रजापती ब्रम्हा की पास हम लोग दो बहुत सुन करके भी बदलते नहीं हैं सुनते हैं तिन-तिन घंटे अब पड़ी वरतन कुछ नहीं होता है पला जहार सत्संग करते हैं आजकल कुछ कपड़े ऐसे बने हैं कि असनान कर लिजिए पानी में धो दिज्या जटक दिज्य कर से पानी गिर गिया कपड़ा सुप गया बहुत धूप और हवा लगाने की ज़र्वरत नहीं है ऐसे से कपड़े आकर तो भींचा ही नहीं है भींच भींच भीग गया तो एक बार जोर से जटक दीजिए सब पानी निकल गया कपड़ा सुखा का सुखा है ऐसे पला जहार सत्संग हम लोग भी करते हैं सत्संग बैठे के गंची बिचा करके आसनी बिचा करके असत्संग से उठे आसनी को जहार दिए बबाजी के बाद बबाजी के पास चल जो हम खाली खाली बैठे थे खाली खाली चले जाए पला जहार सत्संग से काम नहीं चले गुसामे तुलसी ने कहा था एक नियम कि सुनी महराज स्री राम ना सबरी से कहा थी कुछ महापुरुसों के विचारों के परसंग पर ध्यान दीजिए स्री राम जी ने मा सबरी से कहा कि शबरी मैं तुमसे नवधा भगती की चर्चा करना चाहता हूँ अपना लक्ष पहले बता दी कि हम नवधा भगती की चर्चा करना चाहते हैं तुम्हारे सामने यह तुम्हारी स्थती कैसी हो तो पहले साब धान सबरीक लिए बता रहें नाम जी कि तुम कैसी हो जाओ तो पहले साबधान साबधान का मतलब होता है बिल्कुल मौजूद जीवन जहां तन है वही मन है वही चेतना हो तन कहीं है चेतना कहीं है मन कहीं है इसको साबधान नहीं कहा सर्दान का मतलब जहां याँ आप हैं वोहीं रहें, यहां रहा करके भी हम कहीं हो सकते हैं, यहां बैठे बैठे भी हम कहीं होते हैं, तन से हम यहां होते हैं चेतना कहीं बाहर होती है। अगर तन ही यहां रहा या चेतना कहीं बाहर रही है। यहां होने बाली बातों से आप प्रभावित नहीं हो सकते हैं। हम गैर मौजूद रहता है आजकल तो परंपरा नहीं है टीवी का जवाना है शाम होते बच्चे टीवी के चित्रहार में कनपटी सटा देता है बढ़िया पढ़ा लिखने वाला लड़का जो प्रतिभावान है वो तीन चीजों में अपने मूलिबान वक्त को गवाते चला ज को समाज की नेताओं को परिवार के अगुवा को तीन चीजों में छात्र छात्राओं का जीवन अस्त्व्यस्त होता चला जा रहा है वो है टीवी अदूसरा है खतरनाक डिब्बा मोबाइल इतों लेकर के बैठ हुआ लिए अतिसरा है गुली डंटा मतलब किर्केट यह ती इन चीज को हिंदुस्तान की सिक्षा को लेकर के बैठ है अभी मैं जहां मेरा डेरा है अजिए श्रीपदास जीन का नाम है अध्भूत हैं उत्रहें बुरहें लगते हैं बच्चें इतना सरव इतना सहज सभाव उनका है क्यों सामने आते हैं तो मालम परता है कोई बच्चा आगए इतना सरल और सहज स्रीपदास जी का जीवन है उनका सहथ कई बेटे हैं उनके बेटे घर की पतोहु छोटे छोटे बच्चे सब उदाहरम है गलास लेकर कोट्षी से बाहर निकलते हैं लागता है सौब तूट पड़ा क्या चाहिए अब एक गलास पानी लेना है तो सौब तूट पड़ा है ख़याद मिला कि पानी देगा हुआ तो सिर्पत दाश जी का पोता है साइट गोवरधन दास है क्या नाम है छोटा लड़का है अभी सुवा सुवा मैंने पुछा उससे कि वेटा क्या करते हो का पढ़ते हैं हम का पर करके क्या बनोगे तो का आप डॉक्टर हम की टीवी देखते हो कि नहीं तो उसकी सरसती गूम हो गई अलहां ना कहने मुसको कुछ बंगता नहीं है सदुसके पिता जी उसने कहा कि सबसे अधिक समय टीवी में जाता है इसका उस लड़के को प्यार से हमने बुलाया समझाया लड़के और लड़कें को समझाया करत शिक्षा का महत बताता हूं उसको शिक्षा की बिना तुम्हारा जीवन कैसा हो जाएगा शिक्षा मिलने पर तुम्हारा जीवन कितना परिमार जीत कितना अलंकृत जीवन होगा तुम्हारा फिर उस बच्चे को हमने समझाया एक मोटा प्रस उससे हमने किया है कि बेटा ड दोक्टर परहने से बनता है कि टीवी देखने से, थ्था होस में आ जा ओगी, हमने का डॉक्टर बनोगे परहने से की टीवी देखने से, का परहने से, जिए कि तुम टीवी देखते हो, तो अब क्या करोगे स्कूल न पढ़ने जाओ टीसोन पढ़ने जाओ उसके बाद भी मेडिकल कंप्लीट करने के लिए आठ घंटे अलग से स्टेडी चाहिए इस्कूल और कोचिन चिंसन छोड़ करके आठ घंट के तुमको अलग से पढ़ना चाहिए अइतना मुलिबान समय को तुम टीबी देखने में लगा देते हो फिर उसकी जेब पर मैंने हाथ दिया हमने कहा कि मुबाइल रखते हो कि नहीं कहा कि नहीं उतर नहीं इचे हमकी एक रोग सब बचले है अग गुली डंटा खिलते हो कि नहीं किरकेट आज कल यह हुनहार लरक दूब जुम जुम करके गेंद फेरता है घुम जुम करके बल्ले बाज बल्ला चलाता है अच्छे साथ जब तक सुर्ज अस्त नहीं हो जाए अंधकार सखर नहीं हो जाए तब तक गुली डंटा चलाता है तो तिन तिन चरचर घंटे जो गुली डंटा चलाएगा शाम को स तेकार नहीं पंरने से हम किता अब क्या करोगे करे कि आब परहेंगे हमने का ठीबी तेकार नहीं देखेंगे ते एक प्रस्न और क्या है कि जोट बोलते होगी समच हमको ठकते vaccinated थो नहीं हो हमसे जो सरत कर रहे हो हम आशिरवात दे कर जा रहे हैं कि तुम डाक्टर बनना चाहते हो बनो इन मेरी सर्थ तुम आलो कि जब तक मेडिकल कंपलिट नहीं कर जाओगे तब तक टीवीग पास नहीं बैठेंगे उस लड़के ने कहा कि ऐसा ही करेंगे